साथियों, पहले देश किस दिशा में, किस रफ्तार से चल रहा था और आज किस दिशा में और किस तेजी के साथ रफ्तार से आगे जा रहा है, ये मेरे मीडिया के साथियों के लिए अध्ययन का और मंथन का विषय भी हो सकता है। कब करेंगे वो हम नहीं जानते। सोचिए आखिर क्यों आजादी के 67 साल तक केवल अड़तीस प्रतिशत, अड़तीस परसेंट ग्रामीण घरों में ही शौचालय बने और कैसे, सवाल का जवाब यहां शुरू होता है, कैसे केवल 4 साल में 95% घरों में, ग्रामीण घरों में शौचालय उपलब्ध करा दिया गया। सोचिए आखिर क्यों आजादी के 67 साल बाद तक केवल 55% बस्तियां, 55% बस्तियां, टोले और गांव तक ही सड़क पहुंची थी और कैसे केवल 4 साल में सड़क संपर्क को बढ़ाकर 90%, 90% से ज्यादा बस्तियों, गांव, टोलों तक पहुंचा दिया गया। आखिर सोचिए क्यों आजादी के 67 साल बाद तक केवल 55% घरों में ही, 55% घरों में ही गैस का कनेक्शन था और अब कैसे केवल 4 साल में गैस कनेक्शन का दायरा नब्बे फीसदी, नब्बे प्रतिशत घरों तक पहुंचा दिया गया। सोचिए आखिर क्यों आजादी के बाद के 67 वर्षों तक केवल 70%, 70% ग्रामीण परिवारों तक ही बिजली की सुविधा पहुंची थी और अब कैसे बीते 4 वर्षों में 95% ग्रामीण परिवारों तक बिजली पहुंच गई है।
साथियों, इस तरह के सवाल पूछते पूछते घंटों निकल सकते हैं। व्यवस्थाओं में अपूर्णता से संपूर्णता की तरफ बढ़ते हमारे देश ने पिछले चार, साढ़े चार वर्षों में जो प्रगति की है वो अभूतपूर्व है। साथियों, सोचिए कि आखिर क्यों आजादी के 67 वर्षों तक देश के सिर्फ पचास, पचास प्रतिशत परिवारों के पास ही बैंक के खाते थे। ऐसा कैसे हुआ कि आज देश का लगभग हर परिवार बैंकिंग सेवा से जुड़ गया है? सोचिए कि आखिर ऐसा क्यों था कि आजादी के 67 वर्षों तक बमुश्किल 4 करोड़ नागरिक ही इनकम टैक्स रिटर्न भर रहे थे। सवा सौ करोड़ का देश, 4 करोड़, केवल 4 वर्ष में ही 3 करोड़ नए नागरिक इनकम टैक्स के नेटवर्क से जुड़ गए हैं। सोचिए कि आखिर क्यों ऐसा था कि जब तक जीएसटी नहीं लागू हुआ था, हमारे देश में इनडायरेक्ट टैक्स सिस्टम से छियासठ लाख, 66 लाख उद्यमी ही रजिस्टर्ड थे। और अब जीएसटी लागू होने के बाद 54 लाख नए लोगों ने रजिस्टर करवाया। साथियों, आखिर पहले की सरकारें ऐसा क्यों नहीं कर सकी और अब जो हो रहा है वो कैसे हो रहा है? लोग वही हैं, ब्यूरोक्रेसी वही है, संस्थाएँ भी वही हैं, फाइल का जाने का रास्ते भी वही है, टेबल कुर्सी कलम वो सब कुछ वही है, फिर भी ये बदलाव क्यों आया? इस बात का ये सबूत है कि देश बदल सकता है। और मैं आपको ये भी दिलाना चाहता हूं कि जो भी बदलाव आया है, जो भी परिवर्तन आ रहा है, गति आई है, वो तब तक नहीं आती जब तक बिल्कुल जमीनी स्तर पर जाकर फैसले नहीं कर लिए जाते, उन पर अमल नहीं किया जाता। आप कल्पना करिए, अगर देश के नागरिकों को दशकों पहले ही मूलभूत आवश्यकताएं उपलब्ध करा दी गई होती तो हमारा देश कहां से कहां पहुंच गया होता। देश के नागरिकों के लिए ये सब करना मेरे लिए सौभाग्य की बात है, लेकिन ये उतना ही दुर्भाग्यपूर्ण है कि देश को इसके लिए इतने वर्षों तक तरसना पड़ा।